बंजर धरती के फूल। आज प्रस्तुत है डॉक्टर सिद्धनाथ कुमार का लिखा यह नाटक। तो सुनिए नाटक, बंजर धरती के फूल।
हाँ हाँ मैं बंजर धरती हूँ, बंजर धरती, जिसमें पौधे नहीं उगते, फूल नहीं खिलते, फल नहीं लगते। बंजर धरती, जिसके मन में आकांक्षाएँ जागने के पहले ही सो जाती हैं, सपने बनने के पहले ही मिट जाते हैं। हाँ बंजर धरती, जिसकी प्यास कभी बुझती नहीं, जीवन भर बनी रहती है।
आप कुछ कह रही हैं माँ जी?
हम्म? तू मुझे माँ जी क्यों कहती है?
यही तो कब से कहती आई हूँ।
गलत कह दिया है।
आपने कभी कुछ कहा नहीं।
इसमें कहने की क्या बात है?
आप शुरू में ही मुझसे कह देती कि मुझे क्या कहना चाहिए।
शुरू में मैंने इस पर ध्यान ही नहीं दिया।
तो अब क्या हो गया है?
कुछ नहीं हुआ।
फिर क्या कहूँ आपको?
जो मन आए कह।
आप मुझसे नाराज़ हो गई हैं क्या?
नहीं रे, तुझसे नाराज़ क्यों होंगी लक्ष्मी? इतने बरसों से तू मेरे साथ है, इतनी सेवा करती है, इतने अच्छे ढंग से सारे काम देखती है।
<laughs> आप तो मेरी इतनी तारीफ़ करने लगी।
तू ही तो घर में मेरे साथ है, और यहाँ है कौन?
माँ जी कहने पर जब आपने मुझे टोक दिया तो मुझे लगा आप मुझसे नाराज़ हो गई हैं।
यूँ ही कह दिया मैंने।
कुछ सोच रही थी मैं।
कोई बात हुई है क्या?
बात क्या होगी?
हम्म आप बाबूजी के नहीं आने से चिंतित हैं।
हाँ चिंता का कारण तो है ही। कहकर गए थे कल ही आ जाएँगे और आज अभी तक नहीं आए।
घर पर माँ ने रोक लिया होगा।
हो सकता है।
वहाँ कोई ज़रूरी काम है क्या?
पता नहीं।
आपसे उन्होंने कुछ कहा नहीं?
उन्हें खुद भी कुछ पता नहीं था। घर से चिट्ठी आई थी, माँ ने जल्दी आने को लिखा था, चले गए। बुलाने का कोई कारण नहीं लिखा था। इसी से तो मन चिंतित है।
घर जाने पर देर हो ही जाती है। इसमें ऐसी बात नहीं कि आप खाना पीना भी छोड़ दें।
मैंने खाना पीना कहाँ छोड़ा है?
कल रात आपने कुछ नहीं खाया, आज भी नहीं खाया।
कल रात तबीयत ठीक नहीं थी और आज सवेरे नाश्ता तो किया ही था।
नाश्ते से पेट भरता है क्या? खाना तैयार है, ले आऊँ?
अभी नहीं, खा लूँगी। तू जाकर खा ले।
चाय पिएँगे अभी?
कहती है तो बना ला।
अब भी लाती हूँ।
लक्ष्मी नहीं समझती। मेरे मन में कैसी बेचैनी है। समझकर क्या कर सकती है? कोई भी क्या कर सकता है? जिसके बारे में सोचा जा सकता है कि वो कुछ करेगा, वो भी कुछ नहीं कर सकता, कुछ नहीं कर सकता।
नहीं, इसमें कुछ नहीं किया जा सकता।
डॉक्टर साहब आपने अच्छी तरह देख लिया है।
मैंने पूरा इन्वेस्टिगेशन कर लिया है। रिपोर्ट आपके सामने है, मिस्टर राकेश।
अ, मैं इन्हें क्या समझूँगा?
आप और लोगों से भी सलाह ले सकते हैं।
और लोगों से क्या सलाह लेनी है? आप स्पेशलिस्ट हैं। आपकी क्या राय है? इसमें किसी ऑपरेशन वगैरह से भी कुछ नहीं हो सकता।
मैंने कह ही दिया आपसे, इसमें कुछ भी नहीं किया जा सकता। ये हमारे हाथ के बाहर है।
हाँ, बच्चा होने की कोई उम्मीद नहीं है।
मिस्टर राकेश, दुनिया में चमत्कार भी होते हैं।
साइंस इसमें कुछ नहीं कर सकती।
जो बात आदमी के वश के बाहर है, उसके लिए चिंता करने से कोई फ़ायदा नहीं है। और मिस्टर राकेश, ऐसा केस हमारे सामने पहली बार तो आया नहीं। केस अक्सर आते रहते हैं, जिनमें हम कुछ नहीं कर पाते।
तुम्हें कुछ पूछना है आरती?
मुझे क्या पूछना है? सब तो सुन ही रही हूँ।
मैं फिर कहता हूँ मिस्टर राकेश, जिसके लिए हम कुछ कर नहीं सकते, उससे।
माँ जी, चाय ले आई हूँ।
हम्म? आ गई तो?
आप सो रही थी क्या?
नहीं तो यूँ ही सोच रही थी, तेरे बापूजी अभी तक आए क्यों नहीं?
ट्रेन समय से न मिली हो, या हो सकता है वहीं एक दो दिनों के लिए रुक गए हो।
हाँ जानती हूँ, वहीं रुके होंगे। माँ ने रोक लिया होगा।
चाय तो पी लीजिए।
अभी पीती हूँ लक्ष्मी।
<laughs> आओ राकेश, बैठो।
हाँ।
तुम जानते हो मैंने तुम्हें क्यों बुलाया है?
अब तुमने कुछ लिखा तो नहीं था माँ?
<laughs> क्या लिखती चिट्ठी में?
अब कोई खास बात है?
खास बात तो है ही। तुमने लिखा था कि डॉक्टरी जाँच करा रहे हो, फिर कुछ पता नहीं चला कि डॉक्टर ने क्या कहा।
अब कहा वही जिसकी हम उम्मीद करते थे।
क्या कहा? बहू को बच्चा नहीं होगा?
नहीं।
कारण नहीं बतलाया।
अब कारण हम तुम क्या समझेंगे माँ? बस यही समझ लो कि कुछ ऐसा दोष है जिसमें डॉक्टरी से भी कुछ नहीं किया जा सकता।
हम्म दोष बहू में ही है ना?
हाँ जाँच से तो यही मालूम हुआ।
मैं भी यही सोच रही थी। शादी के दस साल हो गए और अब तक कुछ नहीं हुआ तो दूसरा कारण क्या हो सकता है? मैंने अपनी ओर से पूजा पाठ भी कम नहीं कराया।
जो भाग्य में लिखा रहता है वही होता है।
अरे बेटे, भाग्य की ही तो बात है जो ऐसी बहू घर आई।
पर इसमें उसका क्या दोष है माँ?
उसका दोष नहीं, तब किसका दोष है? तुम ही तो कह रहे थे कि डॉक्टर ने भी यही कहा है।
ओ, ईश्वर ने ही उसे ऐसा बना दिया है तो उसका दोष कैसे कहा जा सकता है?
अरे भाई, दोष किसी का भी हो, अब तो सोचना यह है कि क्या किया जाए।
अब करना क्या है माँ?
कुछ नहीं करना है।
मुझे तो नहीं मालूम होता।
इसी तरह तुम्हारे पिताजी भी कहते तो तुम इस दुनिया में नहीं आए होते।
नहीं आया होता तो क्या होता?
तुम कैसी बात कर रहे हो बेटे?
तुम चाहती हो दूसरी शादी कर लो?
हाँ, इसमें हर्जी क्या है?
नहीं माँ, यह मुझसे नहीं होगा।
क्यों नहीं होगा? अरे इसमें कठिनाई क्या है?
अब मैं तुम्हें क्या बतलाऊं कि क्या कठिनाई है?
बहू नहीं चाहेगी। हाँ, तुम्हारी बड़ी माँ भी नहीं चाहती थी।
नहीं माँ, ऐसी बात नहीं है।
मैं जानता हूँ, अगर मैं कह दूँ तो आरती उसका विरोध नहीं करेगी।
अरे बेटा, तब क्या कठिनाई है?
मैं स्वयं उसके मन को किसी तरह का कष्ट नहीं पहुंचाना चाहता, माँ।
बेटे, इसमें कष्ट पहुँचाने की बात कहाँ आती है? अगर दूसरी शादी करने से संतान हो जाए तो क्या उसको प्रसन्नता नहीं होगी?
बड़ी माँ को प्रसन्नता हुई थी।
ये ये मैं कैसे कह सकती हूँ बेटा? और फिर हर बात में तुलना ठीक भी तो नहीं होती।
मैं तुलना नहीं कर रहा हूँ, माँ। घर में कोई बच्चा नहीं तो क्या हुआ इससे?
बहू भी यही कहती है।
नहीं, वो तो चाहती है कि उसे कोई बच्चा होता। लेकिन भाग्य में नहीं है तो क्या कर सकती है?
राकेश, तुम्हें अपने जीवन में कभी कोई कमी नहीं महसूस होती?
कमी क्या महसूस होगी? ज़िंदगी में इतनी सारी बातें हैं, उनमें आदमी लगा रहे तो कमी महसूस करने की फुर्सत कहाँ रहेगी?
बहस से जीवन के सवाल हल नहीं होते बेटे। <laughs> राकेश, तुम अब बच्चे तो नहीं हो बेटे।
ओ माँ, तुम्हारे सामने तो हमेशा बच्चा ही हूँ।
तुम जानते हो, तुम ही हमारी एकमात्र संतान हो। तुम्हें कोई बच्चा नहीं होता तो बेटा ये वंश ही खत्म हो जाएगा।
ओ माँ, खत्म ही हो जाएगा तो क्या होगा? दुनिया में अब तक कितने वंश खत्म हो गए, कितने ही वंश खत्म होते रहते हैं, इससे क्या फ़र्क पड़ता है? दुनिया तो खत्म नहीं होती।
अरे बेटे, मैं तुम्हें ऐसे समझाऊं, मैं दुनिया की बात नहीं, अपने कुल की बात कर रही हूँ। अरे कोई संतान नहीं हुई तो पूर्वजों को पानी देने वाला भी नहीं रह जाएगा कोई।
जिनके वंश खत्म हो गए हैं, उनके पूर्वजों को कौन पानी देता है?
तुम नहीं समझोगे, लगता है पूरी तरह नास्तिक हो गए हो।
नहीं माँ, मैं नास्तिक नहीं हूँ, पूरी तरह आस्तिक हूँ। भगवान में विश्वास करता हूँ, भगवान की इच्छा में विश्वास करता हूँ।
भगवान की यही इच्छा है कि तुम निसंतान रह जाओ और हम निर्वंश हो जाएँ।
परिस्थिति से तो यही मालूम होता है।
नहीं बेटे नहीं, भगवान की इच्छा को गलत मत समझो। भगवान ने तुमको शक्ति दी है, तुम्हें अपना भला बुरा समझना चाहिए।
कोशिश तो यही करता हूँ माँ।
तुम अपने लिए नहीं सोचते तो कम से कम मेरे लिए तो सोचो।
माँ, तुम्हारी इच्छाओं का तो मैंने हमेशा ध्यान रखा है। अब कैसी इच्छा रह गई है मन में?
यही कि तुम्हारे बच्चे को अपनी गोद में खिला लेती, इस जीवन में पोते का मुँह देख लेती।
हो, भाग्य के सामने किसी की नहीं चलती माँ।
तुम्हारे पिताजी रहते ना तो वो भी यही चाहते।
मैं सब समझता हूँ, लेकिन इसके लिए किया क्या जा सकता है?
मैंने कहा ना, तुम दूसरी शादी कर लो बेटा, तुम कहो तुम्हें बात चलाऊं।
नहीं नहीं।
अरे ऐसा बहुत से लोग किया करते हैं।
माँ, मैं अपने मन की बात जानता हूँ, मुझसे ऐसा नहीं हो सकेगा।
मेरे लिए भी नहीं।
आरती मुझ पर विश्वास करती है, मैं उसे धोखा नहीं दे सकता।
अरे नहीं नहीं, मैं उसे धोखा देने के लिए नहीं कह रही हूँ। उसे समझा कर कह दे, सारी परिस्थिति बतला दे।
लेकिन जो मुझ पर इतना विश्वास रखे, उससे मैं कैसे कह सकता हूँ माँ?
ओहो बेटा, तुम कोई गलत काम नहीं करने जा रहे हो।
ओ, मैं अपने मन को कैसे समझाऊं?
बहू तुमसे कहे तब तो मानोगे।
वो नहीं कह सकती। कह कैसे सकती है?
मैं समझाऊँगी उसे।
तुम समझाओगी?
हाँ, क्यों, मुझे ही अधिकार नहीं है क्या?
नहीं नहीं, अधिकार क्यों नहीं है माँ? मैं अधिकार की बात नहीं कहता हूँ। वो तुम्हारी बात ना माने तब?
अरे उसकी चिंता मैं नहीं करती, मैं अपनी ओर से कोशिश करूँगी। अच्छा तो चलो तुम्हारे साथ।
अब इतनी जल्दी क्या है माँ?
अरे मुझे ले चलने में कोई कठिनाई तो नहीं है ना तुम्हें?
नहीं नहीं, कठिनाई क्या होगी? मैंने तो कितनी बार कहा कि चलो हमारे साथ वहीं रहो।
तब मैं चलूँगी। मन में बहुत दिनों से एक बेचैनी है, शायद कोई रास्ता निकल आए।
खाना ले आऊँ माँ जी?
<laughs> नहीं बहू नहीं, अभी नहीं खाऊँगी। अरे दिन भर इसी तरह खिलाती रहोगी तो जीऊँगी कैसे?
आप भी क्या कहती हैं माँ जी, इस महँगाई के जमाने में आपके लिए कुछ कहाँ कर पाती हूँ।
<laughs> जो करती हो उसे कम समझती हो। अरे मैं तो खाते खाते परेशान हो गई हूँ।
बड़े भाग्य से तो आप यहाँ आई हैं।
आने को तो हमेशा सोचती हूँ, पर बहू वहाँ का घर, जमीन, अरे किस पर छोड़कर आऊँ? इस बार किसी तरह निकल कर आई हूँ। तुम्हें देखे बहुत दिन हो गए थे।
अच्छा हुआ माँ जी आप आ गई। मुझे भी इधर बहुत अकेला जैसा लग रहा था।
हाँ, वही तो देख रही हूँ मैं। घर कितना सूना सूना लगता है। इसमें अकेलापन आदमी को नहीं खाएगा तो क्या होगा?
लेकिन किया क्या जा सकता है?
मैं तो जब से यहाँ आई हूँ तब से यही सोच रही हूँ, घर में सिर्फ दो आदमी और एक बाहर से आई नौकरानी। अरे कैसे रहते हो तुम लोग?
देख ही रही हैं आप।
बिना बाल बच्चों का घर अच्छा नहीं लगता।
लेकिन माँ जी, बाल बच्चे अपने हाथ में तो नहीं है।
बहू, आदमी के चाहने से सब कुछ होता है।
डॉक्टर ने क्या कहा है, नहीं सुना आपने?
सुना है बहू, सुना है, राकेश ने मुझे बतलाया है।
जब भाग्य ही उल्टा हो तो कोई क्या कर सकता है?
नहीं बहू, भाग्य को बदला जा सकता है।
भाग्य भी बदला जा सकता है?
हाँ बहू, बदला जा सकता है। अरे अपनी परिस्थितियों से समझौता करके भाग्य को भी बदला जा सकता है।
कैसे बदला जा सकता है माँ जी?
मैं तो नहीं समझ पाती।
अरे इसी के बारे में तो बात करने आई हूँ मैं।
जी?
राकेश ने जब से बतलाया मैं तो बहुत ही चिंतित हूँ। क्या किया जाए कि इस घर में भी बच्चों की हँसी खुशी सुनाई पड़े। बहू तुमने कभी सोचा नहीं इस पर?
जी मैं क्या सोच सकती हूँ?
अरे तुम राकेश से कहती क्यों नहीं कि वो फिर से शादी कर ले?
फिर शादी कर ले?
हाँ बहू संतान के लिए लोग कई कई शादियाँ करते हैं।
करते हैं।
बहू इसमें बुरा नहीं है। बाल बच्चों के लिए दूसरी शादी करना ये तो दुनिया का नियम है।
मैं मैं क्या कह सकती हूँ इसके बारे में?
बहू सब तुम्हारे ही कहने पर निर्भर है।
उन्होंने कहा है।
कहा नहीं है पर मैं उसे अच्छी तरह से जानती हूँ। अरे तुम्हारी इच्छा के विरुद्ध वो कुछ नहीं कर सकता।
उन्होंने मुझसे इस संबंध में कभी कुछ नहीं कहा।
वो कुछ नहीं कह सकता बहू।
आपसे उन्होंने कहा है।
अरे नहीं नहीं उसने मुझसे कुछ नहीं कहा। ये तो मैं खुद उससे कहना चाहती हूँ। लेकिन तुम्हारी राय हो तब ना कहूँ। मैं तो ये भी जानती हूँ कि मेरे कहने से कुछ नहीं होगा जब तक तुम नहीं कहोगी।
मैं मैं क्या कहूँ उनसे?
यही बेटा कि वो फिर से शादी कर ले घर में बाल बच्चे हो जाएँगे तो अच्छा होगा।
आप जो कहे माँ जी मैं कर सकती हूँ। लेकिन लेकिन मेरा मन भीतर से इस बात के लिए तैयार नहीं होता।
हाँ बहू मैं सब समझती हूँ सब समझती हूँ लेकिन ऐसी बातों में मन को समझाना पड़ता है।
नहीं माँ जी नहीं। मैं अपने मन को नहीं समझा सकूँगी। आप लोग आप लोग अपने मन से जो चाहे कर ले मुझे कोई ऐतराज नहीं होगा। लेकिन मैं अपनी तरफ़ से हाँ नहीं कह सकती माँ जी।
तो तुम नहीं चाहती कि इस घर में भी कभी बधाइयाँ बजे। बच्चों की किलकारी से अपना छोटा सा घर भी गूंजे। बच्चे इस घर में भी खेलें, कूदें और अपनी हँसी खुशी से तुम्हारी ज़िंदगी को भर दे। अरे, बच्चे होंगे तभी तो इस घर में कभी शहनाइयाँ बजेंगी। बुढ़ापे के लिए कोई सहारा भी तो चाहिए बहू। तुम क्या चाहती हो? तुम्हारा घर आँगन जीवन भर सूना रहे।
ये मैंने कब कहा? ऐसा मैं कभी भी नहीं चाहती माँ जी।
नहीं चाहती तो इसके लिए तुम्हें कुछ करना चाहिए।
मैं मैं अपने लिए नहीं कहती बहू, तुम्हारे लिए कहती हूँ, राकेश के लिए कहती हूँ। जीने के लिए अभी पूरी ज़िंदगी बाकी है। जीने के लिए कुछ चाहिए बहू, बिना आधार के आदमी जी कैसे सकता है? हाँ? क्या सोचती हो तुम?
मैं मैं क्या सोच सकती हूँ?
<laughs> शायद तुम सोच रही हो कि इसमें मेरा क्या स्वार्थ हो सकता है।
नहीं, मैं ये सब नहीं सोचती।
अरे, मेरा स्वार्थ यही हो सकता है कि बुढ़ापे में अपने घर को हरा भरा देख लूँ। मन को ये लगे कि अपनी वंश परंपरा चलती रहेगी। हाँ? बहू, तुम इतनी गंभीर हो गई, कुछ बोलती नहीं।
मेरी मेरे समझ में कुछ नहीं आ रहा कि क्या बोलूँ।
नहीं बहू, घबराने की कोई बात नहीं है। घबराओ नहीं, जल्दी की भी कोई बात नहीं है। मैंने तुम्हें सारी बातें समझा दी हैं, तुम्हें इन पर सोचना चाहिए, हैं?
जी, सोचूँगी।
विश्वास रखना बहू, बिना तुम्हारी सहमति के कुछ भी नहीं होगा।
विश्वास है मुझे।
है ना?
हाँ, मैं बंजर धरती हूँ, बंजर, जिसकी प्यास बुझती नहीं, हमेशा बनी रहती है। <laughs> लेकिन प्यास बुझाने की सोच तो रही हो। ये किसकी आवाज़ सुन रही हूँ मैं? तुम्हारी आवाज़ है आरती। मेरी आवाज़? ये पहेली मैं नहीं समझ पा रही हूँ। पहेली नहीं है आरती, ज़िंदगी की सुलझी हुई सीधी साधी सच्चाई। लगता है तुम्हारी सास ने जो तुमसे कहा है उसका असर तुम पर हुआ है। क्या असर हुआ है? मुझे कहना पड़ेगा। तुम्हारी सास कहती हैं कि अपने पति राकेश से कहो कि वो दूसरी शादी कर लें। बाल बच्चे होंगे तो ज़िंदगी में चहल पहल आ जाएगी। तुम्हारी ज़िंदगी में?
इस घर के हर आदमी की ज़िंदगी में मैं भी इस घर में शामिल हूँ। <laughs> यही तो गलत समझती हो। जो बाल बच्चे होंगे तुम्हारे होंगे? नहीं, मेरे नहीं होंगे, लेकिन इस घर के तो होंगे, मेरे पति के तो होंगे। <laughs> अपने को धोखा मत दो आरती। घर में बाल बच्चे हों, इसके लिए क्या ज़रूरी है कि राकेश की दूसरी शादी हो? शादी नहीं होगी तो बाल बच्चे होंगे कहाँ से? तुम्हें मालूम होगा डॉक्टर ने क्या कहा है मेरे बारे में। मुझे सब मालूम है, इसीलिए तो कह रही हूँ। जिस देश में हर सेकंड हज़ारों बच्चे पैदा होते हैं, उस देश में क्या बाल बच्चों के लिए दूसरी शादी करना ज़रूरी है? क्या कह रही हो तुम? मैं समझ नहीं पाई। मैंने कहा, इस देश में बच्चों की कमी नहीं है, फिर शादी की क्या ज़रूरत है? अगर बच्चों की इतनी इच्छा है तो खोजने पर बहुत सारे मिल जाएँगे। हाँ, लेकिन वो अपने बच्चे तो नहीं होंगे। और जो तुम्हारी सौत के बच्चे होंगे, तुम्हारे होंगे? नहीं, मेरे नहीं होंगे, लेकिन मैं उन्हें अपना मान लूँगी। इस तरह तो तुम किसी भी बच्चे को अपना मान सकती हो। तुम कहना क्या चाहती हो? तुमने कभी सोचा है कि अगर राकेश की दूसरी शादी हो जाएगी तो तुम्हारी स्थिति क्या होगी? क्या स्थिति होगी? आकर्षण का केंद्र हमेशा नया होता है। यानी यानी राकेश की जो दूसरी पत्नी आएगी, सबके आकर्षण का केंद्र वही होगी। घर और बाहर सबके सम्मान का आधार वही बनेगी। और अगर उसे कहीं संतान हो गई तो फिर तुम्हें कहीं कोई पूछेगा? नहीं पूछेगा। नहीं, नहीं पूछेगा। तुम्हारा कोई सम्मान नहीं रह जाएगा, ना घर में ना समाज में। आज तुम्हें अपने पति के प्रेम का एकाधिकार प्राप्त है। ये एकाधिकार ही नहीं, पूरा प्रेम ही खत्म हो जाएगा। नहीं नहीं नहीं, ऐसा नहीं हो सकता। होगा, होगा और यही होगा। चली जाओ, चली जाओ। मेरे मन को और बेचैन बनाने वाली दुर्बलता, तुम चली जाओ यहाँ से, चली जाओ तुम। <laughs> मेरी बातें तीखी लगती हैं ना? सत्य हमेशा तीखा होता है। मैं तुमसे भिन्न नहीं हूँ, इसीलिए कह रही हूँ ये सब। कभी तुम्हें जीवन में प्रेम स्नेह नहीं मिला।
माँ बाप बचपन में मर गए। तुमने उनका स्नेह नहीं जाना। चाचा के घर में उपेक्षता का जीवन जीती रही। कृपा करके उन्होंने तुम्हारी शादी कर दी। अब पति का जो प्रेम तुम्हें मिला है, वो भी छिन जाएगा तुमसे। नहीं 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 नहीं, ऐसा नहीं होगा, ऐसा नहीं होगा। आवेश से ज़िंदगी की सच्चाई नहीं छुटलाई जा सकती। मैंने कहा ना तुमसे, मैं मैं नहीं सुनना चाहती तुम्हारी बातें, मैं नहीं सुनना चाहती। मेरी बातें कटु लगती हैं। सत्य हमेशा कटु होता है। <laughs> लेकिन कहना मेरा कर्तव्य था। मैंने कह दिया, उस पर सोचना तुम्हारा काम है। हाँ उस पर सोचना तुम्हारा काम है। सुनो सुनो सुनो, चली गई क्या? अरे सुनो सुनो।
मुझको पुकार रही हो?
तुमको, तुम कौन हो?
मुझको नहीं पहचानती?
नहीं तो
खूब कहती हो आरती, इस घर की मालकिन को नहीं पहचानती?
घर की मालकिन, इस घर की मालकिन तो मैं हूँ।
तुम्हारा भ्रम अभी दूर नहीं हुआ। तुम इस घर की मालकिन? मालकिन मैं हूँ। मैं। तुम्हारा अधिकार तो उसी दिन खत्म हो गया जिस दिन मैं इस घर में आई।
तुम तुम हो कौन?
मुझे तुमसे अपना परिचय देना होगा।
तुम साफ़ साफ़ कहती क्यों नहीं कि कौन हो?
इतने वर्ष हो गए मुझे इस घर में और अब मैं अपना परिचय दूँ? मेरी शादी हुई है राकेश से। मैं इस घर की मालकिन बनकर आई हूँ।
तुम ही हो।
हाँ हाँ मैं ही हूँ। पहचाना तुमने?
हाँ लेकिन लेकिन तुम तो मेरी राय से आई हो, मेरी अनुमति से आई हो इस घर में। मैं नहीं चाहती तो तुम इस घर में कभी नहीं आती।
वारे चाहने वाली। तुम्हारा अभिमान अभी खत्म नहीं हुआ। मैं ये अभिमान खत्म करके रहूँगी।
मैं सच कहती हूँ, मेरे पति से पूछ लो, मेरी राय से ही तुम्हारी शादी हुई है।
<laughs> तुम्हारे पति से पूछो, कौन होता है वो तुम्हारा?
तुम तुम इतना हंसती क्यों हो? मुझसे चाहती क्या हो तुम?
मैं चाहती हूँ तुम यहाँ से चली जाओ।
चली जाओ, कहाँ चली जाऊँ?
कहीं चली जाओ, उससे मुझे कोई मतलब नहीं। मैं सिर्फ़ इतना जानती हूँ, तुम यहाँ से चली जाओ। इस घर में मैं रहूँगी। मेरे पति रहेंगे, मेरे बच्चे रहेंगे। तुम अब यहाँ नहीं रह सकती। चली जाओ यहाँ से।
ये घर मेरा है, मैं यहाँ से जाऊँगी क्यों?
नहीं जाओगी तो मैं तुम्हारा गला दबा दूँगी।
नहीं।
मैं तुम्हें मार डालूँगी, तुम्हारी हत्या कर दूँगी। आ, आ!
आरती आरती, क्या है आरती? हाँ?
आप आप जग गए।
हाँ मैं तो जग गया, लेकिन तुम चिल्ला क्यों उठी?
सपना देख रही थी।
सपना?
हाँ, डर गई।
कैसा सपना देख रही थी?
डरावना था। एक एक औरत मेरा गला दबा रही थी।
हाँ, तुम इधर बहुत चिंतित हो क्या?
चिंतित तो आपको भी देख रही हूँ। आप दूसरी शादी करना चाहते हैं?
दूसरी शादी?
माँ जी कह रही थी।
हाँ, माँ ज़ोर दे रही थी, लेकिन मैंने नहीं चाहा। तुम चाहती हो?
आप चाहेंगे तो मैं विरोध नहीं करूँगी।
आरती, अरे तुम ही तो कहती हो घर सूना लगता है, बाल बच्चे होते।
हमारे जीवन के सुख के लिए क्या बच्चों का होना ज़रूरी है? क्या हमारे सुख के लिए हमारा आपसी प्रेम काफ़ी नहीं है?
हाँ, यही तो मैं हमेशा से कहता रहा हूँ आरती। मुझे तो हमेशा लगता रहा है कि प्रेम के फूल से बंजर धरती भी मुस्कुरा उठती है।
हाँ, सच कहते हैं आप। प्रेम के फूल से बंजर धरती भी मुस्कुरा उठती है। हाँ, बंजर धरती भी मुस्कुरा उठती है।
बंजर धरती के फूल। अभी आपने डॉक्टर सिद्धनाथ कुमार का लिखा यह नाटक सुना। निर्देशक थे सुदर्शन कुमार, प्रस्तुतिकरण सहायक महफूज हसन। नाटक में भाग लेने वाले कलाकार थे सर्वश्री सुरेंद्र सेठी, सुचित्रा गुप्ता, मोनिका शर्मा, राजेंद्र वर्मा, सुनीति कोहली और राजकुमारी प्रसाद। ये नाटक केंद्रीय नाटक एकांश द्वारा आकाशवाणी के दिल्ली केंद्र पर तैयार किया गया।